हेलो दोस्तों, आप लोग का SD tech में स्वागत है। आज मैं आप लोग को application लिखना सिखाऊंगा, किस तरीके से आप लोग letter लिख सकते हो, वो भी english में और half day के लिए। मतलब आप लोग स्कूल में सपोज मान लो हो, वहां पे आप लोग को कोई प्रॉब्लम हो जाता है, half day आप लोग को छुट्टी चाहिए, तो किस तरीके से आप लोग स्कूल में letter लिख के आप लोग वहां से लीव ले सकते हो, छुट्टी ले सकते हो। सिंपल सा वो न्यू पैटर्न है 2022 का। तो सिंपल सा सबसे पहले यहाँ पे 2 आएगा, ऊपर सबसे 2 जो इस साइड में आता था वो सब चेंज हो चुका है क्योंकि ये न्यू पैटर्न है। तो सिंपल सा 2 यहाँ पे आएगा, उसका द प्रिंसिपल, आप लोग यहाँ द क्लास सर भी लिख सकते हो क्योंकि आप लोग क्लास सर को दे रहे हो तो क्लास सर ही लिख लेना। उसके बाद यहाँ पे स्कूल नेम, यहाँ पे मैं जगह छोड़ा हूँ, बस ब्रैकेट किया हूँ, स्कूल नेम लिखा हूँ, तो यहाँ पे अपने स्कूल का नाम यहाँ पे लिखना रहेगा। उसके बाद स्कूल एड्रेस, पूरा स्कूल का एड्रेस लिखना रहेगा। उसके नीचे आप लोग को जस्ट क्या लिखना है, डेट, जिस दिन आप लोगों को हॉलीडे चाहिए, मतलब वहां पे गए स्कूल में पढ़ रहे हो, अचानक आप लोगों का कोई प्रॉब्लम इशू आता है तो किस तरीके से उस डेट को ही आप लोग को यहाँ पे मेंशन करना है। उसके बाद एक लाइन आप लोग को छोड़ देना है। एक लाइन छोड़ने के बाद आप लोग को लिखना है an application for a half day leave, मतलब आधे दिन का आप लोग छुट्टी मांग रहे हो अपने सर से। तो इस तरीके से आप लोग का शॉर्ट में हो गया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट। उसके नीचे आप लोग क्या करना है, सर या मैडम, एक लाइन छोड़ के सर या मैडम आप लोगों को लिखना है, कोई भी चीज लिख सकते हो, सर या मैडम। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे लिखना है most respectfully I would like to inform you that I want to leave the school after lunch. मतलब स्कूल में जब आफ्टर लंच हुआ, मतलब दोपहर का, उसके बाद क्या हुआ कि because suddenly I I am suffering from stomach pain, मतलब उनके पेट में क्या होने लगा, अचानक दर्द होने लगा। और यहाँ पे इतना लिखने के बाद जस्ट आप लोग क्या लिखना है नीचे, therefore I request you to kindly grant me permission to go to go home for half day, I will forever grateful to you for this. इतना ही बस आप लोग लिखना है। और उसके बाद नीचे आप लोग को जस्ट लिख देना है योर ओबिडेंटली योर नेम। यहाँ पे जो लाइन खींचा हूं यहाँ पे अपना नाम लिख देना और यहाँ क्लास लिख देना और यहाँ पे रोल नंबर। बस इस तरीके से आप लोग लिख दोगे तो 100% मैं बोलता हूँ आप लोगों का letter हो जाएगा और आसानी से आप लोगों को वहां के परमिशन दे देंगे कि आप लोग जा सकते हो, आप जा सकते हो घर पे। इस तरीके से आप लोग को दे देंगे। तो आप लोगों को पूरा दिखा देता हूँ फिर से वापस, ध्यान में रखते हुए लिखना। बस यहाँ पे अपने स्कूल का नाम और यहाँ पे एड्रेस और डेट, जिस तारीख को आप लोग वहां गए हो उस तारीख ही यहाँ पे डेट आप लोग मेंशन करना है। उसके सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद सर या मैडम, और यहाँ पे आप लोग का प्रॉब्लम, जो चीज आप लोगों को प्रॉब्लम हुआ यहाँ पे बता दो अच्छी तरीके से। उसके बाद आप लोग को यहाँ से थोड़ा परमिशन जो आप लोग मांग रहे हो तो उसको बोल दो। और यहाँ पे नीचे लास्ट में आप लोग क्या करना रहता है, your obediently your name, class और रोल नंबर। बस इस तरीके से आप लोगों का पूरा letter हो जाएगा। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा रहे तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना, जितना हो सकता है अपने दोस्तों में शेयर करना। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।